हाँ तो भाईयो टीम इंडिया पहुंच चुकी है T20 वर्ड कप के फाइनल में और फाइनल मुकाबला किसे खेलेगी सौथ अफरीका की टीम से अब देखे तो T20 वर्ड कप के जितने भी मुकाबले खेले गए और जितने भी मुकाबले में लोगों ने कबर किये लगबग हर म बात करें तो अपना जो बिनिंग परसंटर रहा 90 परसंट मैचों में हम लोगों ने एक तरफा बिनिंग किये और 10 परसंट मैचों में हम लोगों को लॉस भी हुआ है तो भाई 90 परसंट मैचों मतलब प्रॉफिट में ठीक है और अब टीट वर्ड कप 2024 का जो फाइनल मुक ऐंगा उने चैके 30 जूम को खेला जाएगा रात के 8 बजे से इस मुकाबले की शुरुआत होने वाली कहां पर खेला जाएगा casing ghatr оval bharp dose में मुकाबला खिला जाने वाला है तो यहां पर हम बात करेंगे अपर team के बारे में जिसमें हम आपको बताएंगे grand league की team के बारे में GL की team के बारे में जैनि कि अपनी आप GR WAL team बनाओगे सब कुछ बताने वाले और कौन सीटी में मुकाबला जीतने वाली जो सबसे बड़ा सवाल है ओ भी आपको बताएंगे इसके लावा मेरे बाई यह फाइनल मैच है तो फाइनल मैच में मेरी तरफ से आप लोगों के लिए फिरी गिवे भी है अब फ्री गिवे आप जीतोगे कैसे देगे यहां पर यह मैच फैंटसी पॉइंट वी से बहुत बड़ा मुकाबला है मैं आपको जैकपट बना करके दे दूँगा लेकिन इस वीडियो में मेरी तरफ से आप लोगों के लिए फिरी गिवे भी है तो यह फिरी गिवे आप कैसे जीतोगे कि अगर आपको पूरा देख लेना है अगर आपने वीडियो को पूरा देख लिया तो मेरी तरफ से आपको फिरी गीबे तो मिली ही जाएगा साथ ही साथ आप अच्छी टीम बना करके बड़ा प्रॉफिट भी कमा सकते हो इसके अलावा एक काम करना है कमेंट सक्षन में आपको एक प्यारी से कमेंट कर देनी चाहे आप टीम इंडिया लिख दो या पिर आपको जो अच्छा लग लिख सकते हो बड़ कमेंट जरूर करनी अगर आपको मेरी तरफ से फिरी गेंट बे जीतना है तो ठीक है भाई आगे बरते हैं बात करेंगे पिछ रिपोर्ट के बारे में सबसे पहले क्यों हम लोग पिछ रिपोर्ट से शुरुवात करते हैं बार्पडोस में मुकाबला खेला जाएगा 30 मैच यहाँ पर खेले गए 19 मैच पहले और 11 मैच जो है बाद में बल्ले बाजी करना टीम जीती तो मतलब जो टीम यहाँ पर पहले बल्ले बाजी करती उसको एडवांटेज मिलता है और देखे भाई यह फाईडल मुकाबला है तो बहुत प्रेसर वाला गेम रहेगा मेरे साफ से टीम इंडिया अगर पहले बल्ले बाजी करें तो टीम इंडिया आगर पहले बल्ले बाजी करके 180, 190 बना देती ही तो टीम इंडिया आरांघ सी स्कोर को डिफेंट कर लेगी तो टॉस जीते टीम इंडिया को मेरे साथ से पहले बल्ले बाजी करनी चाहें मैं वह ऐसे ही टीम बनाऊगा ठीक है हाइस टूडल देखो 224 यहां का है lowest की बात कर सी रन है हाइस चेज यहां पर जो 122 हुआ lowest defend यहां पर हुआ 133 हुआ सबसे कम स्कोर जो defend किया गया है 134 और सबसे बड़ा स्कोर जो चेज किया गया है 112 मतलब यार 110 बना लोगे फाइनल मैच यह प्रेसर वाल गेम है तो दोसों के बराबर दिखाई देगा आपको तो टॉस जीतने वाली टीम मेरे साथ से पहले बल्ले बाजी यहां पर करने वाली है फर्स्ट इनिगाप स्कोर की बात करें 152 इनिकी बात करें 133 है लाश्ट 10 मैचों में यहां पर पेसर ने 60 बिकेट निकालें और grow जो बिकेट यह बिकेट जो बार्डोस वाली बिकेट थोड़ा पेसस के मुफीद में रहेगी थोड़ा पेसस को advantage देगी compared to sprint ठीक है तो पेसस को थोड़ा advantage देगी ये बात ध्यान लगेगा scoring pattern 150 से निची का score 11 बार बनाए 150 से 79 की बिच का score 8 बार बनाए 70 से 89 की बिच का score 7 बार और 190 से उपर का score यहाँ पर जो बन चुका से यहाँ पर score बनाए लास्ट माई 23 जून को होता है USA की डिम 115 बनाती इंगलाइट 117 बनाती है बिना बिच को है 9.4 बन में 7 बिच पेसस को 3 बिच यहाँ पर इस्पनस को मिले USA यहाँ पर 128 बनाती वेस्टेंडी 130 बना लेती 5 बिच पेसस को 5 बिकेट पेसस को 5 बिकेट इस्पनस को मिले तो बाई जो मैं बतानी कोशिश कर रहा हूं कि अगर आप यहाँ पर पहले बने बाजी करके 200 तक का इसको किसी तरीके से खड़ा कर देते हो तो फिर चेस करना दिक्कत हो जाएगा क्यों टीब इंडिया की अल्रेडी गेंद बाजी बहुत तकड़ी बाई बाकी जो पेसस को इस्पन का रेशियो रहेगा वो थोड़ा पेसस को एडवांटेज मिलेगा यहाँ पर हाँ इस्पन गेंद बाज बिके निकालें कौन से कुल्दी प्यादो आपके लिए पी तक 14 मुकाहबले टीम इंडिया और 11 मुकाहबले जीती है तो यहां पर मेरे भाई तो टीम इंडिया आगे है सौथ अफरीका से सब्erkार मुकाह जीती है ल सक दो तो मुकाबले दोनों टीमें आपन्स में खेली उसमें देखे किन-किन किलारों प्रफार्मेंस गी है यह मैस 30-20 था इंडिया 200 बनाती 200 एक सौथ अफरीका 95 पर अलाउट हो जाती एक 106 रन से टीम इंडिया समैज को जीती है जैसवाल के साथ रन और सूरी कुमार यादो के आ मारको जांसन के एक बिकेट और यहां पर देखे बाई तबरेश समसी ने फिर से एक बिकेट निकाला और जेरायल कोटजे को यहां पर तीन बिकेट मिले थे आगे बरते बात करेंगे प्लेंग 11 के बारे में तो सबसे पहले बात करेंगे यहां पर अपनी फेवरेट टीम इंडिया की प्लेंग 11 के बारे में तो टीम इंडिया की तरफ से ओपन भाई मेरे साथ से यहां पर कोई चे पाइसर पडेल पाइसर पड़ेल पांडिया गेंडबाज के छठे रबिंद्दा जड़े जड़े जाए ठीक है और मेरे साथ से लिके लोगोदी नहीं करेंगे आगे बढ़तें बात करेंगे प्लेयर वाज पर्फरमेंस के बारे में तो सबसे बेला नाम भाई रोहित का है रोहित तगडी फ़र्म में है लाश्ट में पर 57 है है जो खिलारी फैनल हो गएरा में चलना चाहिए हम लोग मीद कर रहे थे स्रीमिक फैनल में चले एक अच्छा सिक्स भी लगाया था बट उसके बाद बोल्ड हुए थे रिश्टोपली की गेंद पर अच्छी गेंती हो बट मेरे साथ से यहां पर कोहली सा परफॉर्म करके दे पाकिस्तान के गेश्ट एक अच्छी पारी खेली थी बाकि यहां पर एक शत्तिसरों की पारी आती है लास्ट में फ्लॉब है बहुत बड़ी उमीद नहीं करेंगे बट यह 20-30 का स्कूर कर सकते बाकि सूर्य कुमार यादव आपकी डिम के लिए इंपोर्डर रहेंगे सरस उनकी पारी लास्ट में बनायते हैं और मैंने रिशन जो आपको दिखायते हैं एक सतक लगा था सूर्क बर्यादव ने उस्ते पहले जो मैच सिकेंटी 20 खेला था वहां पर एक अर्स तक आया था मेरे साथ से इंपोर्डर भी और सीवी सी के बेस्ट आपसर रहेंगे अच् यहां पर देखिए तो 50 पारी आई थी प्लस एक बिकेट मिन निकाला था और यहां पर देखिए 32 प्लस जीरो बिकेट इंपोर्डर भी रहेंगे बैक करके चलेंगे ठीके बाकी एक सीवी सी की आपसर रहेंगे अगर चाहो तो ट्राइकर करके चल सकते हो खासकर के फर्स इ नहीं तो मैं इनको उतना ज्यादा इंपॉर्डर पिक समझ भी नहीं रहा हूं तो मेरे साथ से आदम को छोन करके चल सकते हो कि देखो 73 मैचों में ने पांसो तेरा रहा है बाकि काफी कराब है तो आई तिंक मैं डॉप करके चलने वाला हूं अक्सर बड़े लिंपॉर्ड है इनको भैकर के चलिएगा स्याव्शा के कूली पिया दो र मैच्ष निकालेगे लिए कं सब्सक्राव hm आपको महारान नजर आएंगे रभाड़ा नौर्टजे और संसी इनकी तरफ से मोस्ट अबदाबर देखिए यहां पर देखिए नौर्टजे करेंगे बाकि खईशो रभाड़ा संसी और यहां पर केश्व महाराज पांच गेंद बाद छटे मारको जैंसन होगी साथ वे खु जो हैं टीम इंडिया के सामने उसे खेलना पसंद करते हैं ठीक है अगर चल जाएंगे तो अच्छा स्कूर करेंगे बट बहुत कम चांस मुझे लगरें इनके चलने के बाएक करके चल सकते हो अलग सरसट मैचों में देखो रिजिया हैंडिक्स ने बनाए हैं उननीस तो अ सब्सक्राइब करना कि टीम इंडिया के सामने बल्लेवाजी से आप उम्मीद मत करना कि टीम इंडिया के सामने बल्लेवाजी से कर पाएंगे उनके गयात्रा जापी अच्छे तो बल्लेवाजी में रनाप को बना कर नहीं दे पाएंगे विक्टे एक अता निकालने अलग बात है तो बल्लेवाजी में कुछ निकर ठीक है बाकी मार्क किस्व महाराज 34 मैचों में तेसी बिकट निकाले हैं खगिशो रब नासी बिके निकालें, last मैंज़ में 3 बिकेट हैं, उससे पहले भी 3 बिकेट निकाले तो उससे पहले एक बिकेट, उससे पहले चार बिकेट, I think देखे, समसी की अगर बात करें, तो समसी की अगर निशन फार्म आप देखो, काफी एची रही, लेकिन यहाँ पर उतना ज़्य गेंदबाजों को मदद नहीं है, तो I think अगर चाहो तो डॉप करके चल सकते हैं, कोई इनकी पिटाई काफी ज़्यादा होती है, आगे बरतें, और बात करेंगे अमने टीम के बारे में, हलाकि यह फाइनल टीम आपको मिलेगी, टॉस के बाद टेलिगाम चलपन, तो फाइ हार्दिक पांडे और मारकरम आपको और जराएंगे, बालिंग सेक्चन में आपको आप देखोगे, जस्परी दुम्रा, खगिश्योर रवाड़ा के साथ साथ यहां पर आपको कुल्दी पातों नजराने वाले हैं, कप्तान की बात करें, तो मैंने कप्तान इस मैज के तो फाइनल टीम के लिए आप चले जोइन कर लिजेगा, लिक डिसकर्प्टन में है, फिलाल अगर आपको आज का हमारे वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, फिलाल इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,